नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Teacher Solution के यूट्यूब चैनल पे। चौधरी चरण सिंह यूनिवर्सिटी से अगर आप बीएड कर रहे हैं, बीएड फर्स्ट ईयर में हैं या फिर आप बीएड सेकंड ईयर में हैं, तो आपके एग्जामिनेशन फॉर्म जो आपके चल रहे हैं 2024 के, उसकी जो लास्ट डेट है वो कल है, ठीक है ना। तो चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आपके पास वीडियो के नोटिफिकेशन आते रहे। कुछ इंपॉर्टेंट बात मैं आपके साथ इस वीडियो के माध्यम से शेयर करना चाहता हूँ। रोहिलखंड यूनिवर्सिटी के, जैसे कि आप सभी को पता है, हमने गेस पेपर स्टार्ट कर दिए हैं। तो हो क्या रहा है, जो CCS University के बच्चे हैं बीएड फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर के, वो बहुत ज़्यादा कमेंट कर रहे हैं कि सर हमारे भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता दीजिएगा, ठीक है। तो यार अभी थोड़ा सा पेशेंस रखिए आप लोग, क्योंकि अगर मैं रोहिलखंड यूनिवर्सिटी की बात करूं तो उनके जो एग्ज़ाम है वो पाँच अप्रैल से ही है, ठीक है ना। और आप लोगों के एग्ज़ाम है पंद्रह मई में, तो अभी आप लोगों के एग्ज़ाम में थोड़ा टाइम है, उनके एग्ज़ाम बिल्कुल सर पर है, इसलिए मैंने उनके जल्दी स्टार्ट कर दिए, ठीक है ना। सबसे पहले हम बात करेंगे आपके जो फॉर्म के बारे में है, फिर थोड़ा सा और डिटेल में मैं आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की बात करूंगा, ठीक है। तो चलिए फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं आज की खबर, जो कि बता रहा है कि कल आपका एग्जामिनेशन फॉर्म का जो लास्ट डेट है, और अगर आप एग्जामिनेशन फॉर्म नहीं भर पाए हैं अभी तक तो जरूर भर लीजिएगा, उसके बाद आपकी डेट नहीं बढ़ेगी, ठीक है ना, जो कि यूनिवर्सिटी कह रही है। कल तक भरे बीएड प्रथम एवं द्वितीय वर्ष के फॉर्म और बैक के परीक्षा फॉर्म, ठीक है। दस मार्च के बाद नहीं बढ़ाई जाएगी तारीख और पंद्रह मई से शुरू होंगी परीक्षाएं। और इस बार CCS University आपकी पंद्रह मई से एग्जाम कराने के लिए पूरा पूरा तैयार है, ठीक है ना। चलिए, चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय से संबंधित कॉलेज में बीएड प्रथम एवं द्वितीय वर्ष बैक व एक्स परीक्षा फॉर्म दस मार्च तक भरे जाएंगे। इसके बाद कॉलेज सत्यापित फॉर्म विश्वविद्यालय में जमा करेंगे। रजिस्ट्रार धीरेन्द्र कुमार वर्मा ने बताया है कि परीक्षाएं पंद्रह मई से शुरू कराई जाएंगी, इसकी पूरी तैयारी कर ली गई है। बीएड के परीक्षा फॉर्म विश्वविद्यालय की वेबसाइट पर इतने पर भर भरे जा रहे हैं। इस परीक्षा में संयुक्त प्रवेश परीक्षा दो हज़ार तेईस की काउंसलिंग से प्रवेशित प्रथम वर्ष मुख्य परीक्षा, अल्पसंख्यक संस्थाओं में प्रवेशित व विश्वविद्यालय पोर्टल पर ऑनलाइन पंजीकृत बीएड स्पेशल एजुकेशन प्रथम वर्ष शिक्षा सत्र बाईस चौबीस द्वितीय वर्ष मुख्य परीक्षा वर्ष तेईस प्रथम वर्ष, ये सब चीजें आपकी हैं। कुल सचिव ने बताया कि इसके अलावा यदि कोई परीक्षा फॉर्म भरेगा तो वह निरस्त होगा, यानी कि डेट के बाद, है ना। अगर डेट निकल जाती है और फिर आप एग्जामिनेशन फॉर्म भरते हो और वो बाई चांस भरा जाता है तो वो निरस्त माना जाएगा। परीक्षाएं मई में होंगी, इसलिए कक्षाएं चलाकर पाठ्यक्रम पूरा करवा दे। परीक्षा शुरू होने से पहले यानी कि आपके इंटरनल परीक्षाएं करवाई जाएंगी, ठीक है, ये होती रही हैं। नियमानुसार कोई भी विद्यार्थी एक, एक साथ दो वर्ष के परीक्षा फॉर्म नहीं भर सकता, यानी कि अगर आप एक्स स्टूडेंट हैं और आप एक्स स्टूडेंट, मान लो आपकी बीएड फर्स्ट ईयर में एक्स आई है ना, और आप सेकंड ईयर यानी कि एक तो बीएड फर्स्ट ईयर का एक्स वाला फॉर्म भर देते हैं, ठीक है, और सेकंड ईयर का ही फॉर्म भर देते हैं, तो उस केस में भी आपका निरस्त माना जाएगा, यानी कि एक्स वाला स्टूडेंट सिर्फ एक ही फॉर्म भर सकता है। यदि कोई ऐसा करता है तो परीक्षा फॉर्म निरस्त माना जाएगा। प्राचार्य यह सुनिश्चित करेंगे कि विद्यार्थी ये सारी चीजें हैं, ठीक है। हेल्पलाइन नंबर आपके दिए हैं, किसी को कोई डाउट है तो इस हेल्पलाइन नंबर पे यूनिवर्सिटी को फोन, फोन कर सकते हैं, ठीक है ना। तो ये सारी जानकारी थी। अब भैया अब बात आती है आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को लेकर, ठीक है, तो ज़्यादा परेशान नहीं होना है, ठीक है भाई। सबसे पहले जो एग्जाम है, सबसे पहले जो एग्जाम है भाई वो रोहिलखंड के हैं, वो 5 अप्रैल से स्टार्ट है, ठीक है ना, बिल्कुल भी टाइम नहीं है उसके पास। उसके बाद एमएसयू की अगर मैं बात करूँ तो वो भी कहीं ना कहीं अप्रैल से ही करा रहे हैं भाई, भले वो लास्ट अप्रैल हो, ठीक है ना। और उसके बाद CCS University की अगर मैं बात करूँ तो वो 15 मई से होंगे, है ना। तो अभी CCS University वालों के पास अभी टाइम है, ठीक है, थोड़ा सा अभी मुझे यहाँ पे फोकस करने दो रोहिलखंड वालों के पास, ठीक है। और आप लोगों के तो एक साथ ही चलेंगे, तो जब एमएसयू के स्टार्ट होंगे तभी CCSU के स्टार्ट हो जाएंगे, तो जल्दी स्टार्ट कर दूंगा। ऐसा नहीं है कि मैं नहीं करूंगा, अभी ज़्यादा फोकस रोहिलखंड वालों पे रहेगा फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर पे, और आपके मैं एक एक दो दो पेपर डालता रहूंगा, ठीक है ना। एक एक दो दो दिन बाद, मतलब 2 दिन के गैप पे एक पेपर डाल दिया, फिर 2 दिन के गैप पे एक पेपर डाल दिया, दोनों फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर का दोनों का, है ना। लेकिन इनके डेली डलेंगे क्योंकि इनके यार बिल्कुल भी एक मंथ से भी कम है, है ना, बहुत कम टाइम है इनके पास। तो, तो आपके पास तो 15 मई से स्टार्ट होंगे, इनके अप्रैल से होंगे। तो ये टारगेट लेते हुए एमएसयू का, अ, अप्रैल लास्ट का टारगेट लेते हुए आपके भी मैं एक एक करके डेली एक पेपर डाल दूंगा दोनों का, है ना। तो यही सारी चीजें मुझे आपको बतानी थी इस वीडियो के माध्यम से, ज़्यादा परेशान नहीं होना है। और जिस बच्चे ने भाई फॉर्म नहीं भरा है CCS University का, है ना, BEd 1st year 2nd year का, कल लास्ट डेट है, भर दो आज ही और कल भी, और फटाफट से अपने कॉलेज में जमा कर दो, ठीक है। ज़्यादा परेशान नहीं होना है, कोई दिक्कत परेशानी है तो कमेंट करिएगा, कमेंट करके कोई भी अगर डाउट है तो पूछिएगा, ठीक है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा और शेयर करिएगा अपने फ्रेंड को अगर उसने भी फॉर्म नहीं भरा है, ताकि उनको पता चल जाए कि हाँ लास्ट डेट है आज की और कल अभी 2 दिन है, ठीक है। और उसके बाद फॉर्म नहीं भरा जाएगा, ठीक है। और रोहिलखंड वालों की भी जो एग्जामिनेशन फॉर्म थी, ठीक है, उनकी भी डेट बढ़ चुकी है, उनकी भी 10 तारीख लास्ट डेट है, ठीक है। तो जिन्होंने Rohilkhand university BEd 1st year second year के जो छात्र हैं उन्होंने नहीं भरा तो वो फॉर्म भर सकते हैं। एमएसयू के BEd 1st year second year के एग्जामिनेशन फॉर्म चल रहे हैं जो कि 7 तारीख से स्टार्ट हुए हैं, तो आप भी अपने फटाफट से फॉर्म भर लीजिएगा। तो तीनों यूनिवर्सिटी पूरे तरह से काम कर रही है और दबा के काम चल रहा है, ठीक है। तो अपना ध्यान रखिएगा, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करिएगा और अपना ध्यान रखिएगा, पढ़ते रहिएगा, ठीक है। नमस्ते, टाटा, थैंक यू, धन्यवाद।